Hello viewers, welcome to my YouTube channel Arogyavardhini. Friends, आज मैं आपको नींबू के रस से हमारे शरीर को किस तरह से फ़ायदे हो सकते हैं ये बताऊँगी। नींबू का रस विटामिन सी का स्रोत है, जो कि शरीर के लिए बहुत ही उपयोगी माना जाता है। विटामिन सी युक्त पदार्थ शरीर की त्वचा को मुलायम बनाते हैं, जिनमें नींबू का रस अत्यधिक फ़ायदेमंद होता है। रोज सुबह खाली पेट नींबू का रस कुछ बूंदे शहद की मिलाकर अगर आप इसे गर्म पानी में डालकर पिएँगे तो ये बेहद ही लाभकारी माना जाता है। पानी हमारे शरीर के लिए सबसे ज़रूरी होता है। यह शरीर के जहरीले पदार्थ शरीर से बाहर निकालने में मदद करता है, फैट को कम करता है, साथ ही यह पाचन तंत्र को सुचार करता है, जिससे कब्ज जैसी समस्या दूर होती है और इससे वज़न ही कम होने में मदद होती है। पाचन तंत्र मज़बूत रहता है, बेदाग त्वचा मिलती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, सांस की दुर्गंधि दूर हो सकती है, पीएच लेवल भी संतुलित में रहता है और इससे एनर्जी भी मिलती है। गले का इन्फेक्शन दूर होने में भी मदद होती है। हाई ब्लड प्रेशर की परेशानी भी इससे दूर होती है। फ्रेंड्स, नींबू में potassium, calcium, fibre, phosphorus, magnesium, vitamin C, iron, vitamin A, protein, carbohydrate सभी पोषक तत्व नींबू में पाए जाते हैं। और हाँ, नींबू में कुछ मात्रा में आयरन तथा विटामिन ए भी पाया जाता है, जो कि शरीर के रोगों से लड़ने के लिए बेहद ही मददगार साबित होता है। आप जानते हैं कि नींबू के रस से किस तरह के फायदे हो सकते हैं। आधे कप नींबू का जूस रोज पीने से यूरिन में एसिड की मात्रा बढ़ती है और विषैले पदार्थ बाहर निकल जाते हैं। इससे कैल्शियम की वजह से किडनी में होने वाले स्टोन का खतरा कम होता है। नींबू का रस शहद के साथ मिलाकर पीने से गले में होने वाले दर्द से आराम मिलता है। किसी कीड़े के काटने या इन्फेक्शन होने वाली खुजली में नींबू का रस लगाए, कुछ ही समय में परेशानी दूर हो जाएगी। नींबू में एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज होती है। यह शरीर की कोशिकाओं को कैंसरलेस से रक्षा देता है। और नींबू में पोटेशियम भी अधिक मात्रा में होता है। सिर्फ़ केले में ही पोटेशियम है ऐसा नहीं है, नींबू में भी ये प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। नींबू में विटामिन सी की भी अधिकता होती है। इसके सेवन से 80 मिलीग्राम मिनरल्स हमारे शरीर को मिलते हैं। बुखार से तुरंत आराम के लिए नींबू का रस पिए, तुरंत ही शरीर का ताप कम हो जाएगा। नींबू का रस दांत दर्द में लगाने से दर्द तुरंत कम हो जाता है। साथ ही अगर नींबू का जूस मसूड़े में लगाया जाए तो ब्लीडिंग की परेशानी भी दूर हो जाती है। नींबू का रस शरीर में पीएच लेवल को भी संतुलित रखता है। नींबू का रस वज़न कम करने में भी बेहद मददगार है, क्योंकि सुबह उठने के बाद नींबू के सात से आठ बूंदे गर्म पानी के साथ लेने से वज़न कम करने में यह बेहद ही सहायक माना जाता है। नींबू का रस यह कब्ज जैसी तकलीफों को भी कम करता है क्योंकि यह पाचन तंत्र को सुचारू बनाता है। नींबू का रस सुबह खाली पेट लेने से एसिडिटी की परेशानी को भी कम किया जा सकता है। नींबू का रस खाली पेट लेने से यह शरीर के टॉक्सिन को बाहर निकालने में मदद करता है, जिससे शरीर स्वस्थ बनता है। नींबू का रस चेहरे की त्वचा तथा बालों में चमक एवं कोमलता बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा है। बालों में नींबू का रस लगाने से रूसी बालों का गिरना कम होता है। और हाँ, इससे बालों को प्राकृतिक चमक भी मिलती है। चेहरे में लगाने से दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। नींबू का रस यह शारीरिक शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है, जिससे शरीर निरोगी रहता है। नींबू का रस दिमाग तथा कोशिकाओं को भी तरोताजा रखता है, जिससे थकान महसूस नहीं होती और शरीर में फुर्ती बनी रहती है। नींबू का रस यह लीवर में कैल्शियम तथा ऑक्सीजन लेवल लेवल को बढ़ाता है और इस तरह यह एसिडिटी में भी राहत पहुंचाता है। नींबू का रस यह आंखों के लिए भी बेहद फायदेमंद माना जाता है। तो फ्रेंड्स, थे नींबू के रस के अनेकों फायदे। और हाँ फ्रेंड्स, नींबू पानी को अधिक मात्रा में पीना नहीं चाहिए। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरा ये वीडियो आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव में ज़रूर शेयर करें। तो friend take care, stay healthy, thank you for watching my video. Hello.